दीर्घ विभाजन विधि द्वारा वर्गमूल ज्ञात करना। इससे पूर्व ही हमने इस पर कुछ प्रश्न बनाए थे और इसे सीखा था। आइए आज उसी का पुनरावलोकन करते हैं। तो सबसे पहले हम संख्या को लिखते हैं। आ, एक दो पाँच चार चार। अब एक लंबवत रेखा यहाँ खींचेंगे और एक यहाँ क्षैतिज रेखा। अब हम क्या करेंगे कि दाहिनी ओर से एक एक युग्म पर बार लगाते हैं। ये पहला बार हो गया, ये दूसरा बार और ये तीसरा बार। तो यहाँ बारों की संख्या है तीन। तो इसका अर्थ है, इसका मतलब है कि जो वर्गमूल निकलेगा उसमें अंकों की संख्या भी तीन होगी। तो आइए हम भाग देना शुरू करते हैं। तो एक में तो एक से ही भाग जाएगा, एक एका एक, और ये घटाते हैं तो आता है शून्य। अब क्या करेंगे, ये जो युग्म है 25, इसे हम शून्य के दाहिनी ओर लिखते हैं ये। अब हम इस एक को दुगना कर देते हैं और इस तरह से लिखते हैं कि ये दाहिनी ओर एक स्थान रिक्त रहे। अब हमें ऐसी अंक, ऐसा अंक बैठाना है कि इससे ये दो अंक की संख्या बन जाएगी और फिर इससे हम इसमें भाग देंगे। तो जो अंक हम बैठाएँगे उसी से हमको गुना भी करना है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ कितना बैठ सकता है, एक, एक से ज्यादा तो बैठ नहीं सकता है। तो यहाँ हो जाएगा एक, इक्कीस एका इक्कीस, हमारा शेष आ गया यहाँ चार और ये शून्य। अब ये जो चौवालीस है इसे हम इस चार के दाहिनी ओर लिखते हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, पहले की तरह जैसे अभी हमने पहले किया था, ये जो इकाई का अंक है इसे हम दुगना कर देते हैं। तो ये हो गया दो और ये दो। इकाई का अंक दुगना करते हैं, अर्थात इसको हम दूसरे शब्दों में भी कह सकते हैं कि ये 21 में हम हमने क्या एक जोड़ दिया। हम दो, आ, दोनों तरह से कह सकते हैं, इकाई को दुगना कर दिया या 21 में एक जोड़ दिया, दोनों स्थिति में आ, वही आएगा 22। अब हमें यहाँ ऐसा अंक रखना है कि ये तीन अंक की संख्या बनेगी और इस तीन अंक की संख्या को ये जो अंक रखेंगे उसी से गुना करेंगे और इतना लाने की कोशिश करेंगे, इसमें भाग देंगे। तो ये क्लियर हमें दिख रहा है कि यहाँ दो रखना होगा। ये दो रखेंगे तो ये यहाँ दो, तो ये हो गया दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, तो ये हमारा आ गया शून्य। तो हमारा आ, इसका वर्गमूल कितना आ गया, बारह हजार पांच सौ चौवालीस का एक सौ बारह।
अब इसी तरह से हम एक दूसरा प्रश्न भी ले सकते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न है पचास हजार छह सौ पच्चीस, इसका वर्गमूल निकालना है। तो आइए पहले की भांति हम फिर से इसे लिखते हैं। अब एक लंबवत रेखा और एक क्षैतिज रेखा हम खींचेंगे। अब दाहिनी ओर से हम एक एक युग्म पर बार बैठाते हैं। एक युग्म पर एक बार हो गया, ये और ये, ये। यहाँ फिर तीन बार है, यानी वर्गमूल में तीन अंक होंगे। तो पांच में हमें देना है भाग, तो ये आ, हम अच्छी तरह जानते हैं दो से है, दो दूनी चार होता है, दो, दो दूनी चार, तो हमारा आ, शेष आएगा पांच से चार एक। अब हम क्या करेंगे, ये शून्य छः को हम एक के बगल में लिखते हैं, तो ये हो गया हमारा एक सौ छः। अब इसे हम क्या करेंगे कि इस दो को दुगना करेंगे तो ये चार होगा। अब यहाँ ऐसा अंक बैठाना है जिससे ये दो अंक की संख्या बनेगी और इस दो अंक की संख्या को उसी अंक से हम गुना करेंगे ताकि ये एक सौ छः या उससे कम है। तो क्या बैठा सकते हैं, ये कुछ भी बैठाए बैठा रहे हैं तो ये चालीस से ज़्यादा हो रहा है और ये एक सौ से थोड़ा ज़्यादा है, दो बार जाएगा। आ, तो ये हो जाएगा दो दूना चार, दो चौके आठ, ये हमारा आ जा रहा है छः से चार गया दो और यहाँ दस से आठ दो, और अब ये पच्चीस इसे अब हम इसके बगल में उतार के लिखते हैं। अब पुनः हम इस इकाई वाले दो को दुगना कर देते हैं तो ये हो जाएगा चार, और ये पहले से
चौवालीस के दाहिनी ओर एक स्थान हम रिक्त रखते हैं। अब इसमें हमें ऐसा अंक बैठाना है कि उससे तीन अंकों की बनने वाली संख्या को गुना करने पर वो दो हज़ार दो सौ पच्चीस आ जाए। तो हम जानते हैं कि किसी संख्या के अगर इकाई में पाँच हो तो उसके वर्ग संख्या के इकाई में भी पाँच होता है। अतः हम पाँच बैठा के देखते हैं आ, क्या आता है। तो ये आ, आ जा रहा है दो हज़ार दो सौ पच्चीस। अतः पचास हजार छः सौ पच्चीस का वर्गमूल हुआ दो सौ पच्चीस। अब एक दशमलव वाली संख्या का वर्गमूल निकालना सीखते हैं। तो ये संख्या हम लेते हैं एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ चार। तो सबसे पहले हम संख्या को लिख लेते हैं।
और अब एक लंबवत और एक क्षैतिज रेखा खींचेंगे। अब दशमलव के बाईं ओर जो पूर्ण संख्या है उसमें दाहिने से बाईं ओर हम बार लगाएंगे। तो ये एक बार हमारा एक युग्म पर हो गया, अब एक दूसरा बार ये हो गया। और अब दशमलव के दाहिनी ओर जो अंक हैं उनमें हम बाएं से दाहिने ओर बार लगाते हैं। अब हम एक में भाग देंगे तो निश्चित रूप से आ, ये भाग जाएगा एक से, एक एका एक और शेष आया शून्य। अब इस 48 को हम शून्य के दाहिनी ओर उतार देते हैं। अब इस एक को हम दुगना करके इस तरह से लिखते हैं कि दाहिनी ओर का एक स्थान रिक्त रहे। अब यहाँ क्या हम बैठा सकते हैं? निश्चित रूप से दो। तो ये 22 दूना हो गया 44। अब ये जो दशमलव है इसे हम वर्गमूल वाले में 12 के बाद रख देते हैं और इस चौरासी को अब हम शेष में दाहिनी ओर लिख देते हैं। अब इकाई का जो दो है इसे दुगना कर देते हैं तो ये हो जाएगा 24 और दाहिने का एक स्थान खाली रखते हैं। अब हम जानते हैं कि किसी आ, संख्या के अगर इकाई में दो हो तो उसके वर्ग संख्या के इकाई में चार होता है। तो दो रख के हम देखते हैं, ये दो रख के हम देख रहे हैं तो ये दो दूनी चार, दो चौके आठ और दो दूनी चार, ये तो आ गया। तो यहाँ होगा दो, यहाँ हमने रखा दो, ये हो गया चार सौ चौरासी, शेष आ गया हमारा शून्य। इस तरह से एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ चार का वर्गमूल आ गया बारह दशमलव दो।
आइए अब हम भिन्न संख्या का वर्गमूल ज्ञात करना सीखें। तो एक हम भिन्न लिखते हैं एक सौ छियानवे बटा पच्चीस, इसका वर्गमूल निकालते हैं। तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, एक सौ छियानवे का वर्गमूल बटा ये पच्चीस का वर्गमूल। तो एक सौ छियानवे का वर्गमूल आप खुद से निकालें भाग विधि से अथवा अभाज्य गुणनखंड विधि से। ये हमारा आएगा चौदह, ये आप खुद से निकालेंगे, और पच्चीस का पाँच। तो एक सौ छियानवे बटे पच्चीस का हमारा वर्गमूल हो जाता है चौदह बटे पाँच। एक और संख्या लेते हैं, मिश्रित, मिश्र भिन्न। ये मिश्र भिन्न है पाँच पूर्णांक चार बटे नौ। यहाँ ये मिश्र भिन्न है तो इसे हम सबसे पहले विषम भिन्न में बदल देंगे। तो ये हो जाएगा नौ पच्चे पैंतालीस और चार उनचास, ये उनचास बटा नौ और इसका वर्गमूल। तो जैसे हमने प्रश्न संख्या चार में किया था, ठीक उसी तरह से इसे हम लिख सकते हैं उनचास का वर्गमूल और बटा नौ का वर्गमूल। तो उनचास का वर्गमूल तो हम जानते हैं ये होता है सात और नौ का तीन।